आचारे संकर जब अपने अध्वेक ज्यान से प्रिपूर्ण होकर के आगे की साधना के लिए वे कासी में आये तो कासी में साखसाद भगवान विश्वनात ने उनकी परिक्सा लेनी चाहिए और वोने इस बात को देखा कि प्राता काल जब ब्रह्म मूर्थ में आधिसंकर गंगास्नान के लिए जा रहे होते हैं तो वहाँ सबसे अच्छूत कही जाने वाली एक सामान्य प्यक्ति के रूप में वो उनके मार्क के सामने खड़े हो जाते हैं तो स्वाभाई प्रूप से आधिसंकर के मूँ से निकलता है हटो मेरे मार्क से हटो तो सामने से जो चंडाल होता है वहाँ एक प्रस्न पूचता है क्या आप तो अपने आपको अद्वेर ज्यान की मर्मग्य मानते हैं आप किसको हटाना चाहते हैं आपका ज्यान क्या इस भौतिक काया को देख रही है इस भौतिक काया के अंदर बसेवे ब्रह्म को देख रही है अगर ब्रह्म सत्य है तो जो ब्रह्म आपकी अंदर है वही मेरे अंदर भी है और इस ब्रह्म सत्य को जान करके अगर आप इस ब्रह्म को ठुकरा रहे हैं इसका मतलब आप का ये ग्यान सत्य नहीं है तो उन्होंने बहुचक थे एक चंडाल के मुँँ से इस परकार की बात नो ने कहा कि आप कौन है मैं जानना चाहता हूँ उन्होंने कहा कि जिस ग्यान अब्यापी की साधना के लिए दुरुभाके से वो ग्यान अब्यापी की उपास्चना के लिए आप केरल से चल करके हाँ आये हैं मैं उसका साकसाथ स्वरोप विश्वनाथ हो तो अहां उनके सामने नत्मस्तक होते हैं और उन्हें इस बात का पस्याताप होता है कि नहीं यह जो भौतिक अस्प्रिश्यता है यहन केवल साधना के मारक का सबसे बड़ी बाधा है बनके राश्ती एकता और खंड़ता की भी सबसे बड़ी बाधा है और इस बड़ी बाधा को अगर हमारे समाज में समझा होता तो एदेश कभी गुनाम नहीं होता